आज हम बनाएंगे guthe aate ka nashta। Friends, ये बहुत ही टेस्टी भी लगता है और बहुत ही आसान भी है इसे बनाना। तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं बनाना कैसे है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मेरा ये आटा बच गया था तो मैं ये पन्नी में करके रखती हूँ हमेशा, ताकि इसमें बिल्कुल भी हवा ना लगे। अगर ये या तो फिर एयर टाइट कंटेनर में रखें। तो फ्रेंड्स, ये मेरा तीन से चार रोटी का आटा है और यहाँ पे मैंने ये उबले हुए आलू ले लिए हैं। ये छोटे-छोटे आलू हैं और चार पांच आलू हैं ये। और इसमें हम हरी मिर्ची काट के एक डाल देंगे। ये मैंने दो हरी मिर्ची काट ली थी और पुदीना मैंने ये, ये मैंने पुदीना ले लिया। फ्रेंड्स, ये मेरा घर पे ही बना हुआ पुदीना है, मैंने घर पे ही उगा रखा है और इसको हम काट लेंगे। फ्रेंड्स, मेरी एक वीडियो पड़ी हुई है पुदीना के पाउडर की और पुदीना घर पर कैसे उगाएं, इन सब चीज़ों की वीडियो बनी हुई है, जाकर चैनल पर देख लेना। यहाँ पर डाल देंगे हम गरम मसाला इसमें। और अब इसमें डाल दिया है मैंने ये चाट मसाला थोड़ा सा। अब इसमें डाल देंगे हम स्वाद अनुसार नमक। और इसमें डाल दिया मैंने ये लाल मिर्चें हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम इसमें डाल देंगे काला नमक और इन्हीं सब चीज़ों को मिक्स कर लेंगे, अच्छे से फोड़ लेंगे बढ़िया से। इसमें बिल्कुल भी चम्स नहीं रहना चाहिए, यानी कि बिल्कुल भी इसमें स्मूथली हम इसको बना लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने हाथ से ही इसको बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने चकला ले लिया है। तो फ्रेंड्स, हम यहाँ पे ले लेंगे चकला और इसी पे हम ये देखिए फ्रेंड्स, मेरे इसमें मैं चार से पाँच रोटी बन सकती हैं। ये चार से पाँच रोटी का आटा है। तो यहाँ पे मैं तीन, बस तीन लोइये काट लूँगी। इसमें ये तीन पेड़े मुझे बनाने हैं, फिर और बाद में देख लेंगे, इसका कुछ और बना लेंगे, रोटी वगैरह पराठा कुछ भी बना लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने ये तीन पेड़े बना लिए हैं। और फ्रेंड्स, मैंने ये मीडियम साइज़ के पेड़े बनाए हैं, ना ही ज़्यादा मोटे हैं और ना ही ज़्यादा पतले हैं, मगर रोटी को हमें बिल्कुल बारीक बेलना है। फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आप मैदे का, मैदे के आटे का बनाना चाहते हैं तो और ज़्यादा अच्छे बनते हैं, उसमें थोड़ा सा कलर भी अच्छा आता है। तो फ्रेंड्स, मेरे पास ये गुथा हुआ आटा पड़ा था तो इसलिए मैंने ये, ये रेसिपी बनानी चाहिए। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे आलू भी अप्लाई कर लिया है। अब हम फ्रेंड्स इस पर चटनी अप्लाई कर लेंगे। फ्रेंड्स, कोई भी चटनी अप्लाई कर लें, टमाटो केचप हो या फिर ग्रीन चिल्ली हो या हरे धनिए वाली चटनी हो, कुछ भी पड़ा हो आपके पास वही अप्लाई कर लें। तो फ्रेंड्स, हम इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे, बस इसको फोल्ड करते जाना है हमें। ये देखिए फ्रेंड्स, और इतना भी पतला ना बेलें कि नीचे चिपक जाए। अगर नीचे चिपक जाता है तो फिर ये आलू जो है निकलने लगता है और हमारी सारी रेसिपी ख़राब हो जाती है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने पानी लगा लिया था सॉरी, कैमरा मेरा बंद हो गया था। तो यहाँ पे हम ये कट कर लेंगे दोनों साइड से, ताकि इसमें कुछ भी आलू वगैरह कुछ है ही नहीं, तो इसीलिए हम इसको कट कर लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, मेरे पीसेस हम काट लेंगे। इन पीसेस को आप अपने मन मुताबिक काट लें, जितना भी आपको पसंद हो। ये देखिए कितने बड़े बड़े भी काट लें। फ्रेंड्स, मैं सजेस्ट करूँगी कि छोटे छोटे ही काटें तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि फ्राई करने में भी हमें ज़्यादा परेशानी नहीं होएगी। और ज़्यादा बड़े बड़े काटेंगे तो जैसे बड़ा बर्तन नहीं होएगा तो परेशानी होएगी। तो फ्रेंड्स, मैंने ये दूसरी रोटी का भी बना लिया है। अब हम यहाँ पे इसके भी दोनों साइड से अलग कर देंगे और हम फिर से ये पीसेस काट लेंगे। तो फ्रेंड्स, मैं इसी तरीके से तीनों रोटी के बना लूँगी। मैंने बना लिए हैं, ये देखिए फ्रेंड्स, ये 18 से 20 बन के रेडी हो गए हैं। और अब हम यहाँ पे ले लिया है मैंने एक पेन, उसमें डाल दिया था मैंने रिफाइंड, और ये अच्छे से गर्म हो गया है और इसको हम फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी लगता है, kachori, समोसा, हर एक चीज़ का इसमें फ्लेवर आने वाला है। बहुत ही टेस्टी लगता है, एक बार ज़रूर बनाएं इसको। और ये देखिए फ्रेंड्स, इसको हम बस गोल्डन ब्राउन होने तक के इसको फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स, चाय के साथ, शाम की चाय के साथ, या आपके घर कोई गेस्ट आ जाए तब भी हम इसको ट्राई कर सकते हैं, कुछ अलग करने के लिए। आलू के पराठे तो हर कोई रोज़ बनाता है, तो इसीलिए फ्रेंड्स मैं ये रेसिपी लेकर आई हूँ आपके लिए। अगर वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें, बिल्कुल करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स देखिए मेरी सारी के सारे ये बन के रेडी हो गए हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी लग रहे हैं और इस टाइम पे बहुत जल रहे हैं, बहुत तेज़ गर्म हो रहे हैं, तो मुझसे टूट भी नहीं रहे हैं। अभी थोड़ी देर के बाद दिखाऊंगी तोड़ के भी। ये देखिए फ्रेंड्स, अंदर से भी अच्छे से पक गए हैं, क्योंकि हमने इसको स्लो आंच पे रखा था, इसीलिए हमारा ये पक गए हैं बढ़िया से। ये देखिए कितना बढ़िया है।